Subdomain का क्या मतलब होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Subdomain जो है वो एक डोमेन का ही पार्ट होता है, यानी कि यह subdomain is a part of a larger domain or website that is treated as a separate entity and its own unique web address. यानी कि जो Subdomain है वो एक जो डोमेन होता है उसी का एक पार्ट होता है और इसे एक अलग एंटिटी, एक अलग वेबसाइट समझा जाता है। यानी कि जैसे मान लीजिए आप एक वेबसाइट चलाते हैं एग्जाम्पल डॉट कॉम या विनोद सांगवान डॉट कॉम और उसी का एक आप अलग से ब्लॉग सेक्शन शुरू करना चाहते हैं, तो आप इस तरीके का Subdomain बना सकते हैं blog dot example dot com या blog dot Vinod Sangwan dot com. इस तरीके से जो भी आपकी वेबसाइट है उसके पहले एक एक्सटेंशन नेम लग जाता है और फिर डॉट लगता है, फिर मेन डोमेन आता है, तो उसको हम एक Subdomain कहते हैं। इसके बारे में और अधिक पढ़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।